पंजाब की अम्रिस्टर में भारती जुनता पार्टी के देहाती अध्यक्ष हर्दियाल सिंग ओलक द्वारा अम्रिस्टर देहाती भाश्पा की प्रभारी रीना जेटली के नेत्रित्व में भारती जुनता पार्टी पंजाब के हावान पर 27 जून को आयोजित की जाने वाल वर्चुल रैली सम्मंदित तैयारियों का अजयाजा लेने के लिए एक बैठक का आयोजन किया गया जिसके अध्यक्षता भाजपा देहाती अध्यक्ष हर्दियाल सिंग उलखने की इस बैठक में जिला देहाती के सब ही पदादिकारी उपस्तित रहे अज डी सडी प्रेस मीटिंग जिडिया वो फालिटी हाई कमान देशा नर्देशाँ ते शरी अश्वनी कुमार जी और सडी तिनय जरनज कातर और जिले दी ते आतीदी अध्यक्षा नर्देशाँ ते प्रदान मंत्री जी जिडा जनता देना ते संदेश पत्रेया ये जारी जैअटी करना वास्ते आसीयद एक दो एक साल पूरा होन ते जिए उकलबधिया ने उनावास्ते असीयद एक दो एक साल मानलग प्रदान मंत्री जी ने ऊगम कीते हैं जिडे कांग्रेश सरकार ने पिछले बड़े दहाक्यांतों जान जान बोची का लम काया सी, जान पर उन्हा दी मियत तन जड़ी सी और बदनीती सी। जे में के तारा 370 एक कांग्रेस दी धेंड सी एक कांग्रेस दी गलत नहीं ती है करके एस तारानू इनालम काया गया सपासांसद आजम खान के साथ ही उनकी पत्नी शहर विधायक डॉक्टर तंजीन फातिमा बेटा पूर्व विधायक अब्दुल्ला आजम खान के साथ ही जहर ट्रस्ट के सारे पदाधिकारी और मेंबरों को आरोपी बनाये गया है आजम खान के खलाफ चार महिने से हो रहे धीनी पुलिस कारवाई में अचानक तेजी देखने को मिल रही है जहां पुलिस में पहले ही आजम खान और उनकी पत्नी बेटे को जेल भेज दिया है और अब उनके नजदी की समर्थकों को पुलिस एक एकर ग्रिफतार कर जेल भेज रही है जिससे सपा के नेता भूमिगत होने को मजबूर हो गए है इस तरह पुलिस की कारवाई का खोफ सपानेता और कारकर ता हमें साफ देखा जा सकता है पंजाब में लौ एंड ओर्डर की हालत बहुत जादा बिगड़ती जा रही है। उनके घर में किसी भी सदस से को गोली नहीं लगी लेकिन गोलियां इस हिसाब से चलाए गई थी कि किसी की जान ले ली जाए। अब पीड़त ने न्याय की गुहार लगाई है। साथ ही पुलिस ने भी आगे की कारवाई शुरू कर दी है। सब्सक्राइब कर दो किसी कारवाई है। कौंसलर हों अंदे नाते मजूदा कौंसलर ही सेंटरल के तो सोनी साब दे। सब्सक्राइब कर दो किसी कारवाई है। इनना ने जड़ा वा सड़ते आज जाए। सठाथ दर्मयान बंदे लाया के सड़ते हम लागीता। चार बंदे जड़े गूलिंगा चलाउना ले। बाकियों ने एट रोड़ा कीता। मेरे कर देश दाखलो के लागे। इनना ने गोलिंगा में चलाइजा। ते इड़ा वा एट रोड़ा वी बहुत चलाया वा। ते सानु इनना तो इड़ा जानमाल दा खत्रावा। में अपने बच्यां दे जानदा खत्रावाते अपने प्रवार दा इड़ा इननतों खत्रावाई है। लदाग चीन बॉर्डर पर हुई जड़प के दोरान शहिद हुए बीस भारते सानिकों की शाहदत से आहत हो जम्यत। उलेमा हिंद ने चीन के सामान का पूर्ण रूप से भाईशकार करते हुए मुसलिमी ववाओं को देश की सेवा करने का अफसर देने के लिए भारती सेना में भरती करने की भारत सरकार से मांगी है। बतादे के संबल के सराय तरीन के पीला खदाना में जमित उलेमा ए हिंद के जिला धेक्ष मौलाना में हर इलाही के आवास पर एक बैठक हुई। पडोसी देश नेपाल द्वारा सीमाओं के आंकलन के मुद्दे पर भी मौलानाओं ने अपने विचार रखते हुए कहा कि भारत सरकार को नेपाल से हर तरह का रिष्टा खत्म करते हुए उसे दी जा रही सभी सुवधाएं वापस ले लेनी चाहिए साथी वीर शहीद अब् द्वारा सीमाओं ने विचार रही सब्सक्राइब करते हैं कि इसके सामानों का बाइकार्ट किया जाए ताके इसको ठेस लगे और आइंदा है इसी हरकत हिंदुस्तान के साथ यह ना करें क्योंकि यह हिंदुस्तान मुसल्मानों के खुन से इसकी जमीन रंगी हुई है रही करेंगे इसीलिए झामने यह मिटिंग बुलाई है है और चाइना की तमाम फोजे हमारे हिंदुस्तान की सरहदों में दाखिल हो रही है इस सिले में हम जमियत खुलमा जिलासंबल की जानिव से अपनी हुकूमत से भी अपील करते हैं और अपनी तरफ से ये बात कहते हैं कि हम तमाम मुसल्मान हिंदुस्तान के रहने वाले अप और अपने इस वातन से बेहद मुहबत करते हैं और इस मGUहबत के नतीजे में हम अपनी तमाम मुसल्मानों की औृ तर windowsान में ब Brazilian regulation has हर वक्त तयारे ह? हमारा हर भाजवान इस वतन की मुख्बत में, इस वतन की हिवाज़त में और वतन की सरहदों की हिवाज़त में हर वक्त जान कुरबान करने के लिए ऊसकों करने यह नहीं गेटियार हैं और अ diyorsunत्यों कि क्लुक कर सकते हैं निया अधीश द्वारा कराय जाने के विशे में ग्यापन दियाग। जिसके बाद जिला कॉंग्रेस कमिटी द्वारा उनके कारेले पर जिला धेक्ष उतकर्ष अवस्ति के नेतरत्वेयों उपवास रखकर अपना विरोध दर्च कराया। इस उपवास में सीतापुर कॉंग्रेस कमिटी के पदादिकारी भी सम्मिलत हुए।